नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट है 21 मार्च। 21 मार्च के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम लोग देख लेते हैं। मैरिज की जो एज है उसको बढ़ाने की बात की जा रही है। एक national commission for backward classes, अंतरराज्यीय जल विवाद, पार्लियामेंट्री का जो गतिरोध है यहाँ पर, लोग जैम जिसको हम कहते हैं, विलवीकरण, रूफटॉप सोलर योजना। सबसे पहला है हमारा जो यहाँ पे बात चल रही है कि अभी जो मिनिमम एज है वो यहाँ पर जो है बढ़ानी चाहिए। देखिए अभी क्या है कि आप भी जानते हैं कि दो वर्ष के बाद भी महिलाओं के लिए यहाँ पर न्यूनतम आयु बढ़ाकर 21 वर्ष करना है। इस कदम से नागरिकों को महत्वपूर्ण सुधार करने की तैयारी मिलेगी। यहाँ पर अभी केंद्र सरकार ने हालिया बयान दिया है। अगर मैं अभी की बात करूं, यहाँ पर इंडिया में चाइल्ड मैरिज जो है उन्नीस सौ उनतीस को ही उनतीस, उनतीस में ही रोक दी गई थी। उन्नीस सौ उनतीस के अधिनियम के तहत जो 14 साल की उम्र होगी वो गर्ल्स के लिए और बॉयज के लिए 18 साल की उम्र से पहले जो शादी है उसको प्रोहिबिट कर दिया गया है। फिर बाद में इसमें जो है 18 और 21 वर्ष कर दी गई थी 1978 में। तो चाइल्ड मैरिज से जुड़ा हुआ बिल 2021 में फिर से आया है, जहां पर क्या कर दिया गया है, फीमेल्स के लिए भी 21 वर्ष कर दी गई है। मतलब मेल्स और फीमेल्स दोनों के लिए जो है यहाँ पर वो 21 वर्ष जो है वो कर दी गई है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि अगर हम 21 साल कर देंगे दोनों के लिए तो उससे हमारी जो जेंडर इक्वालिटी है, जिसे हम कहते हैं लैंगिक समानता, वो बराबर हो जाएगी, है ना, क्योंकि अभी ऑलरेडी मेल के लिए तो 21 साल है ही। तो ये होगा ना कि भाई जो आज के टाइप की स्टीरियोटाइप था कि जो महिलाएं हैं वो पुरुषों से, जो मतलब हस्बैंड से छोटी उम्र में ही होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों के लिए अगर सेम यहाँ पर आयु कर दी जाएगी तो सबसे ये सब चीजों को भी हटाया जा सकता है। तो अभी यही है कंसर्न क्या है यहाँ पर, 25% से ज्यादा जो महिलाएं हैं 18 वर्ष होने के बावजूद जो है, बीस से 24 वर्ष की जो महिलाएं हैं उनकी शादी 18 वर्ष की आयु से पहले ही कर दी जाती है।
और अभी के अनुसार की हम बात करें तो 23 परसेंट ऐसी महिलाएँ हैं जिनकी शादी 18 से पहले आज के टाइम पे कर दी गई है। तो यहाँ पर वही है कि अगर हमने मैरिज जो है, आप जानते हैं कि चाइल्ड मैरिज का, अगर मैं चाइल्ड मैरिज की सीधी बात करूँ, सिर्फ़ चाइल्ड मैरिज के टॉपिक पे, क्योंकि ये चाइल्ड मैरिज का टॉपिक हमसे आ सकता है। असम में आप लोगों ने सुना होगा बहुत ज्यादा बड़ा एक ना क्रैकडाउन हुआ था। क्रैकडाउन समझते हैं कि चाइल्ड मैरिज के ऊपर बहुत बड़ी बातें होनी शुरू हो गई थी। तो अब जो है आज के समय में चाइल्ड मैरिज जो है, एक जो प्रथा है उसको यहाँ पर आ, कम करने के लिए जो है मिनिमम एज यहाँ पर जो बता दी गई है वो ही आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने इस रिक्वेस्ट को मानने से भी मना कर दिया था, जिसमें डी वाई चंद्रचूड़ जो है वो यहाँ पर बैठे थे और फिर उस आर्टिकल में यही बात हुई थी कि यहाँ पर पार्लियामेंट को यहाँ पर अपनी मर्जी से कोई एक्ट पास नहीं कर सकती है इसके ऊपर। तो अभी जो है फ़िलहाल के टाइम में मैं बात करूँ तो 21 एज होनी चाहिए 18, ये काफी बड़ा एक डिबेट जो है वो चला हुआ था। तो एक ये याद रखिएगा, बाकी 18 21 वर्ष होनी चाहिए, ये आप सभी मानते हैं इस चीज में। सोसाइटी में जो वुमेन का स्टेटस है वो बहुत लो है, उसको बढ़ाने में ये चीज हेल्प मिलती है। एजुकेशन, ट्रेनिंग, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ जाती है। अगर जल्दी से जल्दी शादी करवा दी जाएगी तो महिलाओं के पास जो अपने और काम करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए जो चीजें होती हैं वो उनको मिल ही नहीं पाएँगी। तो यहाँ पर एज मैरिज का बढ़ाने का ऑब्जेक्टिव ही यही है। ठीक है भाई, यहाँ पर ये आप पढ़ सकते हैं। पॉपुलेशन की जो यूथ पॉपुलेशन है वो भी बहुत बढ़ती जा रही है, तो इसी चीज से ये सारी चीजें कंट्रोल की जा सकती हैं। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। इंपॉर्टेंट है हमारा नेक्स्ट आर्टिकल। यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल क्या चीज है, वो कहता है कि भाई national commission for backward classes जो है, ये national commission for backward classes, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, ये यहाँ पर चेयरपर्सन और सिर्फ एक मेंबर के साथ मिलकर के काम हो रहा है। ऐसे तो नहीं चलना चाहिए। एक्चुअली में सबसे पहले जो एक थी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग में national commission for backward classes, ये तो बहुत बाद में बनी है। इसको जो है कॉन्स्टिट्यूशन के एक वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2018 के तहत बनाया गया। असल में सबसे पहले आर्टिकल 338 के तहत सिर्फ एक नेशनल कमीशन फॉर एससी हुआ करती थी। उसके बाद आर्टिकल 338 ए के तहत जो है एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 के तहत नेशनल कमीशन फॉर एसटी बनाई गई। फिर आर्टिकल नंबर 338 बी के तहत यहाँ पर national commission for backward classes या अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 2018 में बनाई गई और उसके लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 338 बी जो है वो ऐड किया गया। अभी ये सिर्फ इन्हीं लोगों से मिलके काम कर रही है।
तो अभी यहाँ पर असल में होना क्या चाहिए कॉम्पोजिशन में, एक चेयरपर्सन, एक वाइस चेयरपर्सन और तीन और मेंबर्स यहाँ पे होनी चाहिए, जो कि यहाँ पर प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर अपॉइंट करेंगे अपने हिसाब से। और उनकी जितना भी कार्य करना है, उनकी शर्तें, उनके कार्यकाल का निर्धारण सब कुछ राष्ट्रपति द्वारा ही किया जाना चाहिए। और हर एक सदस्य जो है पद ग्रहण करने की तारीख से तीन वर्ष की अवधि के लिए रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने सालों के लिए, तीन वर्ष। काम क्या है इनका? इनका काम है अपने उस टॉपिक से जुड़ी हुई सारे मैटर पे के ऊपर इन्वेस्टिगेशन करना। जैसे अगर मैं बात करूं तो सामाजिक और शैक्षिक रूप से जितने भी पिछड़े हुए वर्ग हैं उनके लिए काम करना, उनके उनसे जुड़ी हुई जितनी भी शिकायतें हैं उनकी जांच करना, और आर्थिक विकास में भाग लेना, उनको सलाह देना, उनके मामले से जुड़े हुए जितनी भी चीजें हैं उसमें इन्वेस्टिगेशन करना, और प्रेसिडेंट को वार्षिक रूप से जो भी उनको अंतराल पर जो भी चीजें मिलती जाती हैं उनको रिपोर्ट जो है किसको यहाँ पर प्रस्तुत करना, राष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति वो रिपोर्ट कहाँ पे प्रस्तुत करेंगे, संसद में। ये सारे कार्य करना जो है वो उनकी जिम्मेदारी बन जाता है। तो ये सब इसमें याद रखिएगा। एक छोटा सा आर्टिकल है बट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ज्यादा बड़ा आर्टिकल नहीं है बट छोटा सा है बट है इंपॉर्टेंट। अगला आता है इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट, अंतरराज्यीय जल विवाद। अभी आप जानते हैं कि इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट जो है वो बहुत कॉमन हो गए हैं। अब एक्चुअली में ये आप समझो, मैं पूरा यहाँ से समझा रही हूँ। असल में आर्टिकल नंबर 262 के तहत, हमारे आर्टिकल नंबर 262 के तहत ये लिखा हुआ है कि कभी भी इस तरीके के कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं रिवर्स की वजह से। आप भी जानते हैं रिवर्स फ्लो करती हैं, लाइफ लाइन है यहाँ पर हमारे इंडिया की। तो यहाँ पर एक रिवर है पेनियार रिवर। पेनियार रिवर में जो वाटर का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन था उसका टर्म हो गया एक्सपायर। अब यहाँ पर टाइम लिमिट एक्सपायर हो गई है, तो तमिलनाडु कह रहा है कि भाई सेंटर अब इस पे क्या एक्शन ले रही है। तो ये एक केस चल रहा है कौन से रिवर पे, पेनियार रिवर के ऊपर। तो जब भी ऐसे दो स्टेट या दो से ज्यादा स्टेट किसी एक रिवर पे कॉमन रिवर शेयर करते हैं तो वो उसके यूज पर अपना क्लेम दिखाते हैं कि भाई ये क्लेम हमारा है। तो वाटर है वो एक स्टेट के अंडर आता है, तो हर स्टेट के पास ये एक अधिकार होता है कि वो अपने वाटर से जुड़े हुए वहां पे पॉलिसीज बनाना, उसके यूज के ऊपर बात करना, डैम बनाना, इरिगेशन के लिए यूज करना, एग्रीकल्चर के लिए यूज करना, पावर प्लांट बनाने के लिए यूज करना, हर चीज के लिए वहां पर अपना हिसाब से बना सकती है। और इसकी वजह से क्या हो जाता है, दो राज्यों के बीच में फिर गड़बड़ होनी शुरू हो जाती है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सरकार ने क्या बनाया था, inter state river water disputes act 1956 में अंतरराज्यीय नदी जल अधिनियम 1956 को बनाया, जिसमें क्या होगा, ऐसे विवादों को हल करने के उद्देश्य से कानूनी संरचना की यहाँ पर स्थापना कर दी गई।
अब यहाँ पर हुआ क्या, ये जो ट्रिब्यूनल यहाँ पर सेटअप कर दी गई, इसमें हुआ क्या, इसमें ट्रिब्यूनल में कौन कौन होते हैं, एक सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज या फिर हाई कोर्ट का रिटायर्ड जज। और यहाँ पर जो ये बातें कहेंगे, ऐसा नहीं है कि फिर आप दोबारा से सुप्रीम कोर्ट चले जाओगे। अगर इन्होंने अपनी कोई बात कही है तो वो बाध्य होगी, माननी होगी। ऐसा नहीं कि अभी यहाँ कह लिया आप सेटिस्फाई नहीं हो तो फिर से आप किसी और सुप्रीम कोर्ट में दोबारा से अपील कर रहे हो, ऐसा नहीं होता है। और सातवीं अनुसूची के तहत जो वाटर है वो यहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट जो है कभी भी ऐसा डिस्प्यूट आता है तो वो पार्लियामेंट यहाँ पर अपने हिसाब से सॉल्व कर सकती है। और आर्टिकल 262 में साफ लिखा हुआ है कि कभी भी इंटर स्टेट रिवर्स के ऊपर या रिवर की जो वैल्यू होती है उस पर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो उसको सॉल्व करने के लिए बनाई जा सकती है ट्रिब्यूनल। ठीक है, तो यहाँ पर ये सब जो है प्रॉब्लम चल रही है और अगर ऐसे कोई भी डिस्प्यूट आते हैं तो आर्टिकल 131 के तहत सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर करेगा और कोई ट्रिब्यूनल बनाएगा। ट्रिब्यूनल क्या चीज होती है, ये ट्रिब्यूनल जो है न्यायाधिकरण कहते हैं। ठीक है, न्यायाधिकरण यहाँ पर एक बनाया जा सकता है। ठीक है भाई, और इनको सॉल्व करने की कोशिश की जा सकती है। बहुत बार, कई बार ऐसा होता है कि सॉल्व भी नहीं किया जाता है और फिर उसको एक राष्ट्रीय मुद्दा बना देते हैं, उसको जो है एक राजनीति का मुद्दा बना देते हैं और उसी के ऊपर फिर राजनीति खेलना शुरू कर देते हैं। अब वाटर का डेटा भी हम लोगों के पास पूरा होना चाहिए और डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए भी पूरा मैकेनिज्म होना चाहिए, जैसे कि गोदावरी और कृष्णा के ऊपर हुआ फिर 1956 में हुआ, लेकिन इस मैटर को ट्रिब्यूनल में 1969 में ट्रांसफर किया गया, तो बहुत लंबा समय लग गया। तो इस तरीके से जो है ना सॉल्व करने के लिए टाइम लगता है। तो वही है कि अगर इस तरीके की चीजें कुछ भी आती हैं तो एक रिवर बेसिन अथॉरिटी होनी चाहिए जो यहाँ पर ये बताए कि ये हिस्सा यहाँ पे जरूरी है, इतना जरूरी है, पूरा यहाँ पर निरीक्षण करके रिवर बेसिन अथॉरिटी की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि हर एक को स्टेट और सेंटर के बीच में और बाकी स्टेट्स के बीच में उसके डिस्ट्रीब्यूशन का समान यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। तो सरकार को यहाँ पर ये जिम्मेदारी होनी चाहिए। देखो ये वाला आर्टिकल जो है जीएस पेपर टू के हिसाब से जो है एग्जाम में बन सकता है। ठीक है भाई, तो इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट्स यहाँ पे पूछा जा सकता है और आज के समय में बहुत सारी ऐसे प्रोविजंस चल रहे हैं जहाँ पर हम ये सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ यहाँ पर जो कई बार इस डिस्प्यूट्स को सॉल्व भी किया गया, जैसे कि यहाँ पे मैं लिख रही हूँ आपके लिए कुछ एग्जाम्पल्स। यहाँ पे भी आप इसको देख सकते हैं इस पिक्चर में कि बहुत सारी यहाँ पर जो है स्टेट्स वो इन्वॉल्व है इस काम के लिए, बहुत सारी स्टेट्स जो है वो यहाँ पे जुड़ी हुई हैं जो रिवर्स पे डिस्प्यूटेड है। तो आप ये भी नोट कर लीजिए, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि कौन-कौन से रिवर्स के बीच के आपस में डिस्प्यूट चल रही है। देखिए डिस्प्यूट जो है ना उनको सेटअप करने के लिए ट्रिब्यूनल्स भी बनाई गई। अब मैं एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है।
आप इसमें एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, जैसे कि सबसे पहली जो एक बनाई गई थी वो रावी और ब्यास नदी के ऊपर जो है वो बनाई गई थी। सबसे पहले रावी और ब्यास नदी, ये आप देख सकते हैं। रावी रिवर जो कहाँ से निकलती है, रावी और ब्यास का जो ओरिजिनेशन है वो बिल्कुल पास पास से ही है, रोहतांग पास से दोनों ही निकलती है, ठीक है। ये जो ट्रिब्यूनल है वो 1986 में बनाई गई थी, जो कि राजस्थान, हरियाणा और पंजाब के बीच में आज भी डिस्प्यूट का एक कारण बनी हुई है। ऐसे ही फिर उसके बाद 2010 में दो पर बनाई गई थी, एक वामसा धारा के ऊपर, ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के बीच में है, वामसा धारा या वामसा धारा भी कहते हैं इसको, 2010 में बनाई गई थी। उसके बाद 2010 में एक और महादई, ठीक है, यहाँ पे आप नोट कर सकते हो, ये लिखी हुई है 2010 में गोवा, कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में ये रिवर के ऊपर डिस्प्यूट था। ऐसे ही महानदी के ऊपर भी जो है आप लोग सब जानते हैं महानदी को, महानदी के ऊपर भी 2018 में बनाई गई थी। और उसके बाद कृष्णा, कृष्णा रिवर के ऊपर भी सब जानते हैं, नीचे की तरफ लिखी हुई है, ठीक है, यहाँ पर कृष्णा रिवर के ऊपर जो डिस्प्यूट हुआ था वो 2004 में बना। तो ऐसे करके जो है ये बनाई गई है और इसी के तहत जो है डिस्प्यूट्स को सॉल्व किए जाने की पावर रखी गई है। तो inter state water sharing dispute इसी के ऊपर काम करता है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा, जब भी कोई रिवर वाटर ट्रिब्यूनल बनती है तो उसमें हमारा जो है कोई ना कोई जज रहते हैं जो कि हाई कोर्ट के होंगे या सुप्रीम कोर्ट के होंगे, मिल करके वो डिस्प्यूट को सॉल्व करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूनल्स थी, और भी हैं बट ये ट्रिब्यूनल्स थी इंपॉर्टेंट। और ट्रिब्यूनल्स जो है वो जैसे ही स्टेट की तरफ से रिक्वेस्ट आती है, स्टेट की तरफ से रिक्वेस्ट आएगी तो सेंटर को वो सेटअप करनी होती है एक साल के अंदर अंदर, और ट्रिब्यूनल को अपना आंसर तीन साल के अंदर अंदर पूरा इन्वेस्टिगेशन करने के तहत देना होता है। और कभी-कभी अगर जैसे मान लीजिए सिचुएशन खराब है या फिर नहीं उतना हो पाया, तो कभी-कभी ये तीन साल को बढ़ा करके पांच साल कर सकते हैं, पर उससे ज्यादा नहीं किया जा सकता, ठीक है। और जो ट्रिब्यूनल यहाँ पर सॉल्यूशन देगी, जैसे सुप्रीम कोर्ट का सबके ऊपर बाइंडिंग होता है कि सबको मानना ही पड़ेगा, उसी प्रकार से ट्रिब्यूनल की दी हुई बातें भी यहाँ पर सबको माननी होंगी और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का इंटरफेरेंस फिर नहीं होगा। आप फिर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में चले जाओ या आर्टिकल 32 के तहत या आर्टिकल 21 के तहत चले जाओ, तो आप ये नहीं कर सकते हो, ठीक है, मतलब होना नहीं चाहिए। लेकिन कई लोगों का कहना है कि हमारे आर्टिकल 21 का वायलेशन है ये वाला। और बाकी यहाँ पर जो पूरी ट्रिब्यूनल है उसमें काफी सारे लोग शामिल नहीं होते, ज्यादा लोगों को शामिल होने की जरूरत है मेरे हिसाब से, इसमें और ज्यादा होनी चाहिए। और प्लस इसको ना जो राजनीतिकरण इसका ज्यादा बनाया हुआ ना, मेरे हिसाब से राजनीतिकरण इसमें से खत्म कर देना चाहिए, तभी तो सॉल्यूशन आ पाएगा। अगर हर चीज में ब्यूरोक्रेसी और राजनीतिकरण को अप्रोच करने करते रहेंगे तो प्रॉब्लम तो करेंगी वो चीजें, उनको आपको हटाने की काफी बड़ी जरूरत है। ठीक है भाई, समझ रहे हैं सब लोग इस चीज को, तो ये आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट है पार्लियामेंट में लोक जाम, कोई पक्ष हटने को तैयार नहीं, संसद में गतिरोध है काफी ज्यादा। देखो भाई, अगर संसद काम करती है तो आपको पता है कि हमारे लिए लॉज बनाती है, क्योंकि आपको पता है कि बिल्स जो है सारे चार प्रकार के जो बिल्स होते हैं हमारे, चारों बिल्स कहाँ जो है, जो है प्रेजेंट किए जाते हैं, विधि निर्माण, ये बिल्स जो है पार्लियामेंट में ही लेके आया जाता है, दोनों में से किसी भी हाउस में ला सकते हैं, और तभी जाकर के वो एक्ट बनता है और फिर और प्रेसिडेंट के पास जाते हैं। सरकार की सारी जांच, क्योंकि वहां पे सवाल पूछे जाते हैं, स्पष्ट जवाब मांगा जाता है, सरकार की नीतियां कार्यों पर बहस किए जाते हैं, तो वो सब हमें एक स्पष्ट काम करने में मदद देती है। बजट आपको पता है वहीं पास होता है, और कार्यपालिका की निगरानी रखी जाती है, चुनाव के सारे कार्यों को देखा जाता है, संवैधानिक कार्य के तहत यहाँ पर आपातकाल की भी घोषणा मंजूर करने की शक्ति भी पार्लियामेंट के पास है। तो अभी क्या है ना, अभी यहाँ पर क्या हुआ है कि संसद में कम उत्पादकता है, उसके कारण क्या है? सबसे पहला है प्रश्नकाल, क्वेश्चन क्वेश्चन आवर। संसद की उत्पादकता एक महत्वपूर्ण पहलू पहलू होता है संसदों सांसदों की प्रश्नकाल के दौरान सरकार से पूछने की क्षमता, ठीक है। और यहाँ पर प्रश्न पूछे जाते हैं, सबको पता है तीन प्रकार के प्रश्न होते हैं, एक होते हैं स्टार्ड, एक होते हैं अनस्टार्ड और एक होते हैं शॉर्ट नोटिस। तो तीन प्रकार के यहाँ पर सवाल जो है वो पूछे जाते हैं, और ये तीनों प्रकार के जो सवाल हैं प्रश्न के रूप में निकल के आते हैं। और यहाँ पर निजी सदस्यों के विधेयक भी होते हैं, और निजी सदस्यों के जो विधेयक हैं यहाँ पर वो होते हैं जो कि प्राइवेट मेंबर्स जो होते हैं, जो कि खुद एक मिनिस्टर नहीं होते। और आप भी जानते हैं कि कभी भी कोई बिल प्राइवेट मेंबर लेके आता है तो वो बिल पास होने की जो संभावना है वो बहुत कम है। अगर मैं पिछले सालों में बात करूं तो करीब पंद्रह ही ऐसे बिल हुए हैं जो एक्चुअली में पास हुए हैं, अदरवाइज बिल पास ही नहीं होते हैं। इतना बुरा हाल है कि अगर प्राइवेट मेंबर कोई बिल आता है ना, प्राइवेट मेंबर के बिल के डिस्कशन के लिए इन्होंने एक डे रखा हुआ है, वो है फ्राइडे। तो उस समय वहां पर सिर्फ एक ही जो है यहाँ पर एक फ्राइडे ही दिन होता है जिसमें उनके उनको अगर आपको बिल लेके आना है तो उनको पहले ही यहाँ पर एक महीना पहले उसका नोटिस तक देना पड़ जाता है। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं, इस तरीके से इस पे सवाल बन सकते हैं। बाकी संसद के कार्य में और ज्यादा भी हस्तक्षेप होती है, डिस्टर्ब बार बार करना और जानबूझकर कई बार जो है प्रिपरेशन ना करना, जानबूझ के छोड़ देना उसको, कमेटी का सिस्टम थोड़ा सा खराब होना, तो ये सारी चीजें एक उसे कहते हैं पार्लियामेंट में लोक जैम होना। आगे वही अगर हमें आपको बढ़िया तरीके से काम करना है, आपको सबसे पहले सहमति लेके आनी पड़ी, सारी पार्टीज को मिलकर के एक ही गोल पे काम करना चाहिए और बिल्स को यहाँ पर और ज्यादा अच्छे से प्रोड्यूस करने की जरूरत है, डाइवर्सिटी रिप्रेजेंटेशन पे ध्यान देने की जरूरत है। आजकल सब लोग जानते हैं कि हर चीज में इलेक्ट्रॉनिक का सिस्टम स्टार्ट हो गया है, तो अटेंडेंस भी सबकी यहाँ पे कंपलसरी होनी चाहिए, डिजिटल कम्युनिकेशन चैनल्स लगे होने चाहिए और बेहतर रूप से काम करने की पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए। आप देखो यहाँ पर कि जो पूरा टाइम यहाँ पे लगता है वो आप देख सकते हो कितना टाइम यहाँ पर जो है लोकसभा और राज्यसभा में लगाया जाता है इस पूरे काम के लिए।
ये आप सामने पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है विलवीकरण डीसैलिनाइजेशन। जैसे कि आप जानते हैं राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान national institute of ocean technology, यहाँ पर उन्होंने लक्षद्वीप में एक खुद का प्लांट लगाया। डीसैलिनाइजेशन का मतलब क्या होता है कि डी, डी वर्ड का मतलब पता है क्या होता है? देखो अगर कहीं पर भी री आए, आपको याद है आपको मिलता था रिवाइज करना, रिवाइज, रिवाइज का मतलब क्या, दोबारा पढ़ लो, ठीक है। ऐसे ही री डू ये होता था ना लिखा हुआ, री डू मतलब दोबारा करो। अब री कहीं आएगा ना उसका मतलब होता है अगेन, दोबारा करो। वही अगर वर्ड आ जाएगा डीई, तो डीई का शब्द का मतलब होता है वी, हटा देना। तो सॉल्ट को हटाने की प्रक्रिया को हम डीसैलिनाइजेशन, विलवी, विलवणीकरण कहते हैं। विलवणीकरण वह प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से समुद्र के जल से लवण और जितने भी और विलय होते हैं उनको हटा करके अलवणीय और पीने योग्य जल जो है वो निकाला जाता है उसमें से। अब इसके लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि सबसे पहले पूर्व उपचार करना उसका, जो भी इसके अंदर बड़े-बड़े पदार्थ होते हैं ना उसको पहले हटा दो। पहले सबसे पहले मैं उसको पहले जो बड़े-बड़े पदार्थ है, कोई बहुत बड़े-बड़े डेब्रिस है, मलबा है, उसको हटा दो। फिर जो उसमें झिल्ली होती है, मतलब कि यहाँ पर जल से जो भी और नमक और खनिज है उनको हटाने का काम जो है वो किया जाता है। जैसे कि आप जानते हैं ये वही है जो कि आरओ, रिवर्स ऑस्मोसिस सबके घरों में लगा होता है, आरओ सिस्टम, इलेक्ट्रोडायलिसिस इसमें किया जाता है। रिवर्स ऑस्मोसिस में जो पानी है उसको सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू हाई प्रेशर में पास कराया जाता है, ताकि जो भी सॉल्ट और मिनरल मॉलिक्यूल्स है उसको ब्लॉक करके बाकी पानी को पास करवाया जा सके। और जब इतना हो जाएगा तो उसको पोस्ट ट्रीटमेंट किया जाएगा। जब पूरा पानी जो है मेम्ब्रेन से निकल करके गुजर जाता है तो वहां पर उसको ये देखा जाता है, उसका पीएच लेवल एडजस्ट किया जाता है, उसमें क्लोरीन और बाकी चीजों को डाला जाता है ताकि उसमें जितने भी और इम्प्योरिटीज है, गंदगी है, उसको साफ कर दिया जाए और उसमें फिर फिल्ट्रेशन करके उसकी सारी इम्प्योरिटीज को, सारी गंदगी को हटा दिया जाता है। और ये जो बहुत बड़े-बड़े प्लांट्स लगाए गए हैं इसमें इलेक्ट्रिसिटी से भी चलते हैं, गैस से, एनर्जी से, सोलर पावर से चलते हैं। इसको अलग-अलग स्रोत से यहाँ पर बनाया जा सकता है। और डिसैलिनेटेड वाटर को सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है पूरे वर्ल्ड में सऊदी अरेबिया। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जो ऐसे वाटर जो कि बहुत ज्यादा जिसमें सॉल्ट का कंटेंट है या फिर जो बहुत ज्यादा संदूषण है, प्रदूषण से भरे हुए हैं, उनको यहाँ पर हटाना बहुत आसान है। तो यहाँ पर सॉल्ट को और इन सबको हटा दिया जाएगा तो आप बहुत अच्छे एक लेवल का गुड क्वालिटी ड्रिंकिंग वाटर ले सकते हो और उस पानी से एग्रीकल्चर करना, इरिगेशन, सिंचाई करना, इंडस्ट्री में यूज करना बहुत काम हो जाएगा और हमें बहुत इजी हो जाएगा कि हम लोग वाटर पे आराम से डिपेंडेंट रह के काम कर सकते हैं।
ठीक है भाई, तो यहाँ पर वही है कि अगर इजी रहेंगी सारी चीजें तो वही आगे चल के इकोनॉमिक ग्रोथ यहाँ पर होगी। और ड्रॉट भी आता है तो वेदर का भी कोई प्रॉब्लम होता है तब भी वो पानी अपने आप को अडेप्ट कर लेगा उन चीजों से। तो ये सारी चीजें जो है इससे होगी। लेकिन अभी भी आपको पता है कि इसको चलाने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी की जरूरत है, तो एनर्जी का प्रोसेस इसके लिए काफी बड़ा हो जाता है, काफी सारी अमाउंट की एनर्जी जो है इस पूरे के लिए हमें रिक्वायर्ड होती है। ठीक है भाई, तो ये सब आप लोगों को याद रखनी है सारे पॉइंट्स को। डिसैलिनाइजेशन इसे हम कहते हैं। और कई बार क्या होता है कि जो बचा हुआ जो वेस्ट होता है ना, वो वेस्ट हम कहाँ पे वापस भेज देते हैं, ओशन में। तो वहां पे ओशन में जो कोरल रीफ्स है, मरीन लाइफ है, इकोसिस्टम है, उसको प्रॉब्लम होती है। प्लस ये बहुत महंगा भी प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि बहुत सस्ते में निपट जाता है, बहुत महंगा, बहुत बड़ा प्लांट लगाना पड़ता है इसके लिए। ठीक है भाई, लास्ट टॉपिक है हम लोगों का आज का, वो है roof top solar scheme, roof top solar योजना, जिसके अंदर सरकार ने यहाँ पर बोला है कि 3377 मेगावाट की कैपेसिटी यहाँ पर स्टेट्स को दी जाएगी। 4.3 लाख पीपल जो हैं उनको यहाँ से पूरा बेनिफिट भी दिया जाएगा। अब होता क्या है ये रूफ टॉप सोलर स्कीम, यहाँ पर जो हमारी मिनिस्ट्री है नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, उन्होंने यहाँ पर जो है वो इसके लिए यहाँ पर स्टार्ट करा है, जिसमें जो हमारी जो भी डिस्ट्रीब्यूट करती है इलेक्ट्रिसिटी को, उनके लिए सेकंड फेज यहाँ पे स्टार्ट करवा दिया गया, जिसका काम क्या है कि रूफ के ऊपर जो है घरों की छतों के ऊपर यहाँ पे क्या लगाए जाएंगे, सोलर पैनल। बहुत सारे घरों में बेसिकली सबसे ज्यादा पहले तो उसको गांव में स्टार्ट किया गया था, तो गांव में ये सोलर पैनल्स को बहुत ज्यादा अमाउंट में लगा दिया गया है। और 2022 तक कोशिश की गई थी कि 40,000 मेगावाट यहाँ पर हम ऑब्टेन कर लें। पूरा एक ग्रिड बनाए, छोटे बड़े हर जगह पर जितना भी रहने वाले हैं कम्युनिटी, हर जगह पे इसको लगाया जाए, ताकि हम लोग जो ईंधन है, जीवाश्म ईंधन आधारित विद्युत जो है, उससे अपने आप को बचा सके और यहाँ पर हम लोग जो है सोलर इलेक्ट्रिसिटी पे डिपेंडेंट रह सके। इसके लिए सरकार ने एक आईएसए भी बनाया था, इंटरनेशनल सोलर अलायंस 2015 में बनाया था, जिसके हेडक्वार्टर आज गुरुग्राम हरियाणा में सिचुएटेड है। ठीक है भाई, तो ये भी आप सभी लोग जानते हैं। ठीक है भाई, ये सारा आप लोगों को याद रखना है, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब आता है इसके बाद हमारा आज का सवाल। आज का हमारा सवाल है एक्सरसाइज बोल्ड कुरुक्षेत्र। अब बोल्ड कुरुक्षेत्र जो एक्सरसाइज है अभी ये अभी ही परफॉर्म की गई है सोलह से सॉरी छह से तेरह मार्च 2023 के बीच में। तो अभी ये एक्सरसाइज होती किसके साथ है? USA, Japan, Singapore, Australia. Correct answer है इसका सिंगापुर के साथ। जापान के साथ भी अभी हम लोगों ने करी है। अगर आपको आपने मेरा वीकली current affair देखा है तो आप देखो जाके एक्सरसाइज शिन्यू मैत्री, ये एक्सरसाइज अभी हमने इनके साथ परफॉर्म किया। और सिंगापुर की आर्मी के साथ हम लोग यहाँ पर एक्सरसाइज बोल्ड कुरुक्षेत्र किए हैं। कहाँ पे किए हैं? तो देखिए भाई, ये एक्सरसाइज हमारी कहाँ हुई है? जोधपुर में। ठीक है, ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है जोधपुर, ये इंपॉर्टेंट है, अभी पूछा जा सकता है और इसकी खत्म होगी एक्सरसाइज अब तक। और इंडिया की, इंडिया में इसमें जो है फोर्टी सेकेंड बटालियन के मेंबर्स ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। ये 2005 से, कब से? 2005 से ये बोल्ड कुरुक्षेत्र एक्सरसाइज यहाँ पे की आ जा रही है। और अभी रिसेंटली ही जो है इंडिया और फ्रांस ने भी एक्सरसाइज करी है, नाम है उसका MPX, maritime partnership exercise कहा जाता है उसको। लिख सकते हैं आप ये नाम, मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज। किसके साथ? फ्रांस के साथ। इंडिया और फ्रांस की नेवी, मैरीटाइम लिखा है ना, तो नेवी के साथ है। ठीक है, दोनों ने हमारी इंडिया की तरफ से इस वाली एक्सरसाइज में आईएनएस सह्याद्री ने पार्टिसिपेट किया है। तो ये सारे फैक्ट्स को भी याद रखिएगा। लास्ट क्वेश्चन है हमारा ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। अब ये blue flag certification I hope सब लोगों ने जरूर कभी ना कभी इसके बारे में सुना होगा। तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन क्या चीज है? देखिए, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन जो है एक, एक तरीके का सर्टिफिकेट दिया जाता है किसको? बीचेस को। जैसे हम कहते हैं ना कि हम यहाँ पर इंडिया के अंदर क्लीनेस्ट सिटी का एक अवार्ड देते हैं, और वो क्लीनेस्ट सिटी हमारे भारत में जैसे कि आप जानते हैं हमेशा टॉप पे इंदौर रहे। तो उसी प्रकार से एक ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया जाता है जो कि फ्रांस से स्टार्ट हुआ था, फिर यूरोप में शुरू हुआ। ये फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन जो है वो देती है, इको लेबल होता है, एक आपको एक प्रकार का लेबल दिया जाता है कि आप जो है बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स को मीट करते हैं। ये जो है आप नाम देख रहे हो एनवायरमेंटल एजुकेशन, ये कहाँ की है? डेनमार्क। ठीक है, तो डेनमार्क की जो है ये यहाँ पर जो है स्टार्ट किया गया था, इसको फ्रांस में शुरू किया गया, उसके बाद से इसको आगे बढ़ाना शुरू कर दिया गया। और ये सबको अवेलेबल है, किसी कोई भी यहाँ पर इसको दे सकता है। और इसमें कौन देता है ये, ऐसे मतलब कौन से लोग आते हैं? देखो इसमें तो आते हैं यूएनईपी के लोग, United Nation Environment Programme, UNWTO के लोग, United Nation World Tourism Organization के, और IUCN International Union for Conservation of Nature, और साथ ही साथ फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन। चारों मिलके यहाँ पे लोग आते हैं और डिसाइड करते हैं। ये जो मेन है ना एफईई, ये मेन ऑर्गेनाइजेशन है, ये डेनमार्क कोपेनहेगन जो उसकी कैपिटल है ना वहीं पर है ये। ठीक है, ये ब्लू फ्लैग इंडिया के अंदर भी जो है, अभी अगर हम अक्टूबर 2022 की बात करूं तो यस बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है। भारत में बारह ऐसी हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है। जैसे कि अगर मैं बात करूं कौन कौन सी है, तो हमारे पास बारह है, सारी स्टेटमेंट ठीक लिखी हुई है। जैसे कि अभी गोल्डन बीच को मिला, गोल्डन बीच कहाँ की है? उड़ीसा। उड़ीसा की एक ही है। गुजरात की भी एक ही है, शिवराजपुर।
उसके अलावा कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, इन सब की काफी सारी हैं। और लक्षद्वीप की भी दो हैं, मिनिकॉय, कादमत। पुडुचेरी की भी है, अंडमान की भी है, आंध्र प्रदेश की भी है। और एक याद चीज याद रखिएगा, एक union territory Daman and Diu, उसकी भी है घोघला बीच। तो इससे क्या होता है ना, अगर आपने ये सर्टिफिकेशन दे दिया तो उससे ये पता चलता है कि ये जो बीच है ना काफी सेफ है, ठीक है, यहाँ पर टूरिज्म बहुत अच्छा हो सकता है। समझते हो ना, अगर ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिल जाएगा तो वहाँ पर टूरिज्म जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये अभी याद रखिएगा, अभी इम्पोर्टेंट है, एक लेबल के रूप में मिल जाता है। और वही है कि भाई साथ लोगों को एजुकेट करें और बोटिंग को और ये जो बीच का कल्चर है उसको और ज्यादा बढ़ाने की सरकार द्वारा यहाँ पे कोशिश की गई है। तो ये पूरे जो स्टेप्स लिए गए हैं वो इसी को प्रमोट करने के लिए लिए गए हैं। आप लोगों से पूछा जा सकता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन प्रोग्राम क्या होता है, कब बनाया गया, किसके तहत बनाया गया, ये सारे सवाल आप लोगों से सीधा-सीधा किए जा सकते हैं। तो ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आज भी आप लोगों ने एट टॉपिक्स को अपने कंप्लीट किया, इनको नोट्स में ऐड करिएगा और जब आप नोट्स बनाते हैं तो यहाँ पर एक वीडियो पर या कमेंट करके भी जरूर बताइएगा कि आप लोगों को यहाँ तक पूरी ये चीज क्लियर हुई है या नहीं हुई है, सारे फैक्ट, सारे पॉइंट्स जो आपने लिखे हैं वो क्लियर हुए हैं या नहीं हुए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट आर्टिकल में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। सुनते रहिए वीडियो को, लर्न करते रहिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर। जय हिंद।